अब आविशास को अवी चाज में आपको स्वागत है और अविशास के सभी वीडियो हैं कनुना नोसरे लेटर सभी वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब किजिए अविशास और वेल बटन दोआना ना भूले कि रादे रादे तो आज हम बनाने जा रहे हैं कर रो नुकले सूजी का अलवा मैं पहले भी आपको बता चुकिए हूँ मेरे बाबु की फेवरेट डिश है सूजी का अलवा तो जिसके लिए हमने लिया है अदे कटोरे सूजी और उतना ही चीनी जितनी सूजी हो आप इसके बड़ा कर भी बना सकते हैं और इतना ही पानी और इतना ही दूठ तो पानी हमें कम से कम use करना हूं और दूठ भी हमें कोंट्री के कोडिंग डालने आप ज्यादा पतला हल्वा खाना चाथे या ज्यादा गाडा और हमने लिया है यह राइस ब्रान ओल्ऐल है आप चाहे त कड़ाई है तो बड़ी छोटी सी है जिसमें कि मैंने डाल दिया है यह मैं अभी लास्ट टाइम गई थी सुपरमार्केट तो मुझे देखी काफी छोटे साइज में मैं काफी टाइम से लाने के सोच रही थी हाला कि में पास वान लीटर की कड़ाई है बट यह हाफ लीटर की कि. कि भाट के में तो इसमें बड़ा स्पून नहीं चला सकते है तो मैंने टेबल श्पून लीआ यह आप इसे थोड़ा मुड़ा बड़ा को यह ग्यखने तो ऐल गरम जाता है तो उसी के according मैं बनाने के लिए आपको दिखा रही हूं मैं चाते हूं मेरी कनुन नका हर चोटी बडी चीज आपके साथ शेयर करूं मैं ऐसा नहीं है कि और कोई ऐसा नहीं है कि नहीं करता है सीवा सब्धी लोग करते हैं और बहुत अच्छे सेहे ही करते हैं जैसा सफर या तो फिर भी मुझे अच्छा लगता है मेरे बाबु के हर्ची शेयर करना तो अभी देख लीजिए अच्छे से ओईल गरम हो गया है ये अब हम इसमें डालने वाले हैं सूजी तो सूजी हमने डाल ली है अब हमें इसको भूनना है अच्छे से हमें लाइटर ब्राउन कर लेना है इसको काफी तेज हो चुका है ये उद्दम डालते ही भून गई सूजी काफी तो हमें जल्दी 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 इसको चलाना है और इसको गोर्डन ब्रा बोलो गाधारा मन हारी गोविंद बोलो हरी गोविंद बोलो हरी तो इस कड़ाई में पहली बार भी मैंने हल्वा ही बनाया था सिर्पित कोई बर्तन होता है कोविंध यो तो मैं पुता हम अमें मीठा ही बनाना चाहिए बढ़ बाइब मैंने दुध ना बोलकर Sacre हम एक मेथी सुट डिश क्यों में एक सबस्काइब काफी जल्दी बरने वाली इंस्टेंट रेसिपी जिसे आप कह सकते हैं और काफी टेक्स्टी बनती है मेरी शुन्नू को भी बहुत पसंद है तो कानून अन्नू के बहुत के बाद सारा हलवा वही खा जाती है तो मैं बनाती हूं जितना बच्चे खाएं क्योंकि बहुत का हल अब इसमें शुगर डाल लेती हैं अब इसको अन्नी कलाना है अच्छे के आप देख रहे हैंगे यह हलवे का भी कलर इतना मस आजाएगा इतना अच्छा जो इसका फ्लेवर आएगा आप इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करिए थोड़ा सा ही पानी आड़ करना है आपको हो सके तो आप दूद वाली कटोरी में डाल करके भी आड़ कर सकते हैं क्योंकि कहते हैं कि दूद के बरतन को बिना खंगारे पानी से जूटे बरतनों में नहीं अतना चाहिए इसलिए तो चाहिए आप एक घूट पानी डालें त तो बिल्कुल भी जो है पानी नहीं डालते हैं लेकिन एच्छ गलाता है चाहें आप उस बरतन को जैसे आप डोली में लेकर आए हो आप उसके बाद आपको पानी एक गुड डाल करकर तो खंगार के उसी बरतन में डालना है जिसमें आप दूद वगेरा बनाते हो गरूं करत हो तो आप देख रहे हैं कितना टेस्टी हलवा बना है अब ग्राइफूक्स डाल सकते हो इसमें देख लीजिए काफी टेस्टी हलवा बना है देख लीजिए और काफी इसका अच्छा गोल्डन पलार आया है मैं इसे और डाय कर दूंगी अब यह जो हलवा है यह बन चुका है आप सभी को दिक्राओगा बहुत ज्यादा भाब आ रही है अब यह मैं तुबद कर देती हूं बाबू के लिए यह ज़ितना यूज में होता है बस इतना ही गरम किया जाता है असाग लिए हम उसके बाभी स्कांदिक अन्हाइँ करम सब्सक्ताइब शाइएविशा नर्वा चांद करें यासे finger dip करके मेरे बच्चा के लिए जादा गरम नहीं रह जाए भो चुका है जो दूद कर्म है इसको मुझे किसी से उठाना है ये रडी हो गया मेरे बाबू का खाना ये रडी हो गया है मेरे बाबू का खाना में भोग लगा के आती हूं लगाते आप सबीकों दिखाऊंगे नहीं कि मुझे अच्छा नहीं लगता है सब्सक्राइब के दिखाऊं तो इस टिस्टी सालवा कि अगर वीडियो अच्छा लगा हो मेरे क्योट से बाब की क्योट से चोटी से कड़ाई में जो मैंने टिस्टी सा हलवा बनाया है ऐसा पूर्ट साप अपने मन पसंदीता डाल सकते हैं हलवे में इसी साथ रादे राधेव